बिस्मिल्ला रख्मानिराइम, हाँ जी तो क्या हाल है आपके बैन भाइगो, हाँ जी आप ठीक है फूशे अपने करों में अल्ला पाक आपको अबाद रखे, तो ये मैं आज ना बनाने लगी हूँ प्रदीर ना दनिया के चटनी ये तो मैं अक्षर बना के राख लेती और ये बैसे रोटी के साथ अच्छी लगती है तो आज मैंने का चलो बना रही हूँ तो आपको भी इसकी थोड़ा दिखा दें वीडियो तो ये पदीनना और दनिया ये थोड़ा हूआ है टानियों से मतलब बत्ते लादा किये है और ये एक मर्च है ये बड़ी मर्च थी ये काफी है और एक प्याज है बड़ा और दो टमाटर बड़े तो इसमें काली मर्च जाएगी और नमक डालना है तो ये बड़ी अच्छी चटपटी चटनी बाच जाती है ये मैं बनाने लगी हूँ ये प्याज डालने लगी हूँ पहले इनको थोड़ा ब्रीक कर लेते ह अब इसमें टमाटर डालती हूँ ये दो बड़े टमाटर मैंने काटे हैं अब इनको थोड़ा सा थोड़ा सा एक गूंट नहीं डालके ये देखें ये टमाटर भी इसमें हो गया सारे हाल मिक्स हो गया तो अब इसमें मैं ये काली मर्च तकरीबन एक चमच ये एक चमच ही इसमें नमक जाएगा तो हुए ये अब इसमें पदीना और दनिया डालने लगी हूँ तो ये चटनी बान गई है अब इसको न मैं इसमें निकालती हूँ इसमें टमाटर की वज़ा से ना खटी-खटी बनती है बड़ी मझेदार बनती है दनिया पदीना टमाटर प्याज और सबसमर्च और काली मर्च तो यह रोटी के साथ खाएं दई में मिक्स करके खाएं तो पदीना तो आपको पता ही है कि बहुत अच्छा होता है मिद्दे तो बना के राक लेती हूं और हफ्ता कर निकल जाता है तो फिर डबार बना लेते हूं इसको फ्रीज में ऐसे डखन वाले डिबे में डालके ओपर साथ टाक के राक दें तो खराब नहीं होती तो यह इसली इस्तमाल हो जाती है जिस चीज में डालना चाहें आप डाले वैसे करहते देस्तमालस में लिए मे अई यह पयराएं में फना और घेंचा को थे क्युक्त टालन के रोक में यह आंकर आता कंशां के जाताम见 रचाहली बीडियो आपने हैं करिये वालवीडियो मने फीस आदा गाल सब्सक्राइब करना तो फिर मीलेगे किसी नहीं वीडियो पिर में तब तक के लिए अजाज़त दें अल्ला आपीस